हेलो प्यारे बच्चों, मैं SATISH GOYAL, LECTURER IN PHYSICS। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पाठ तेरह, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, 10th Science में से। इसमें हम सभी एक एक नंबर के प्रश्न पढ़ेंगे जो भी इस पाठ पर आधारित होंगे, जिसमें रहेंगे फिल इन द ब्लैंक्स, सत्य असत्य, Multiple Choice Questions. इस वीडियो में बहुत सारे पार्ट बनाए गए हैं, part one, part two, part three, part four and so on, बहुत से पार्ट बनाए गए हैं। यह वीडियो का पहला पार्ट है। ह-, अगली हर वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा, या आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर भी उसका लिंक देखकर वहाँ पर अपनी अगली वीडियो को देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। इसमें क्या-क्या रहेगा? इसमें फिल इन द ब्लैंक्स रहेंगे एक से दस तक, सत्य असत्य ग्यारह से बीस में क्वेश्चन तक, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इक्कीस में से तीस तक, अगले फिर वीडियो में इकतीसवें से चालीस क्वेश्चन तक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे। बच्चों आपको बता दें कि इन क्वेश्चंस के साथ-साथ बहुत सी वीडियोस भी बनाई गई हैं आप ही के हिंदी माध्यम के लिए, इंग्लिश माध्यम के लिए अलग वीडियोस हैं। वो वीडियोस इसलिए हैं क्योंकि इनमें कुछ क्वेश्चन ऐसे आएँगे जिनको एक्टिविटी के माध्यम से ही समझाया जा सकता है, तो वो क्वेश्चन समझाने के लिए हमने बहुत सी बढ़िया बढ़िया एक्टिविटीज़ बनाई हुई हैं। उन एक्टिविटीज़ को भी आप देखने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहां आपको वीडियो के लिंक मिल जाएँगे, या आप मेरे चैनल्स की प्लेलिस्ट में भी जा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। फिल इन द ब्लैंक्स। सभी क्वेश्चनों को ध्यान से पढ़ें, उनके उत्तरों के लिए विचार करें और जो भी आपका उत्तर आएगा उसको वीडियो में दिए गए उत्तर से मिलान करने की कोशिश करें। पहला प्रश्न, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय बल की क्षेत्र रेखाएँ एक दूसरे के डैश होती हैं। बताइए कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय बल की क्षेत्र रेखाएँ किस प्रकार होती हैं। बच्चों आपको बता दें, जो चुंबकीय बल की क्षेत्र रेखाएँ अगर समांतर होती हैं तब ही कहा जाता है एक समान चुंबकीय क्षेत्र। अगर थोड़ा सा भी ऐसे बेंड हो जाती हैं, ऐसे बेंड हो जाती हैं, कहीं पे भी बेंड हो जाती हैं या उनकी दिशा बदल जाती है, तब उसे असमान चुंबकीय क्षेत्र कहा जाता है। तो इसको देखते हुए क्या उत्तर बनेगा आपका? एक दूसरे के समांतर होती हैं। ठीक है, अगला प्रश्न, एक गैल्वेनोमीटर का उपयोग डैश की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किया जाता है। गैल्वेनोमीटर, आपने एमीटर का नाम सुना हुआ है, वोल्टमीटर का नाम सुना हुआ है। ये गैल्वेनोमीटर एक अलग से इंस्ट्रूमेंट होता है जो किसी भी विद्युत परिपथ में थोड़े से करंट को, विद्युत धारा को पता करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है।
अल्प मात्रा की विद्युत धारा। अगला प्रश्न, तीसरा प्रश्न, किसी परिनालिका के भीतर सभी बिंदुओं पर चुंबकीय क्षेत्र डैश होता है। किसी परिनालिका परिनालिका क्या होती है पहली बात तो परिनालिका के बारे में हमने एक अलग से एक्टिविटी बनाई हुई है, आप उसको देखिए, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। और वैसे आपको बता दें परिनालिका क्या होती है। परिनालिका एक ऐसे खोखली पाइप है जिसके ऊपर तारों की कुंडलियाँ बनाई गई हैं और इसके अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ होती हैं वो कब बनती हैं? तब तब बनती हैं जब इसको बैटरी से या सेल से जोड़ा जाता है। जो इसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ होती हैं वो कैसी होती हैं? वो एक समान होती हैं, वो बिल्कुल समांतर जाती हैं तो एक समान होती हैं। बाहर आके थोड़ा सा बदलाव आ जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न, एमआरआई का विस्तारित रूप क्या है? एमआरआई, बेटा आपने डॉक्टर के पास कभी, भगवान ना करे आपको जाना पड़े, लेकिन कभी गए हो, कभी सुना हो, ज़रूरी थोड़ी है कि डॉक्टर के बारे में जानने के लिए उसके पास जाना ज़रूरी होता है। आप वैसे भी किसी दोस्त से, किसी परिवार में, किसी मित्र से सुना होगा। तो एमआरआई क्या होता है? एमआरआई होता है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। ये क्या करता है, जो हमारे दिमाग का, हमारे शरीर का पूरा अंदर क्या है, मतलब उसकी जो जैसे एक्सरे होता है, एक्सरे अलग चीज़ होती है, एमआरआई अलग चीज़ होती है, दोनों अलग अलग सिद्धांतों पर कार्य करते हैं। लेकिन बिल्कुल जैसे एक्सरे हमारे शरीर की हड्डियों के बारे में पता कर लेता है, वैसे ही एमआरआई हमारे शरीर के हर एक अंग अंग का पता कर लेता है बिना उसको चीरे फाड़े, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? Magnetic resonance imaging. पांचवा प्रश्न, किसी परिपथ में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा डैश नियम द्वारा ज्ञात की जाती है। फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम से। इस प्रश्न के हल के लिए आपको विस्तारित रूप से वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि कि फ्लेमिंग का जो वाम हस्त नियम होता क्या है वास्तव में, ठीक है। आपको जब एग्ज़ाम में पूछा जाए, एग्ज़ाम में पूछने के लिए, उत्तर बताने के लिए आपके लिए उत्तर सफिशिएंट है, चल जाएगा, बट वास्तव में आप समझना भी तो चाहिए ना आपको कि फ्लेमिंग का वास्तव, फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम है क्या। तो उसके लिए इसके ऊपर एक हमने एक एक्टिविटी बनाई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। छठा है, लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा डैश जाती है। लघु पथन क्या होता है? लघु पथन का मतलब होता है शॉर्ट सर्किट। सुना होगा शॉर्ट सर्किट। शॉर्ट सर्किट का मतलब जैसे हम कहते हैं घर में आग लगी, किसके कारण आग लगी? बिजली के कारण आग लग गई। बिजली में क्या हुआ? शॉर्ट सर्किट हुआ। अब शॉर्ट सर्किट को हिंदी में बोलते हैं लघु पथन। मतलब क्या है, जब किसी परिपथ के अंदर, जैसे मान लो ये विद्युत परिपथ बना हुआ है और यहाँ आपका पंखा वगैरह लगा हुआ था, यहाँ आपका स्विच लगा हुआ है, स्विच ऑन करते ही ये पंखा चल पड़ेगा। और घरों की बात करें तो घरों में तो एसी होती है, तो एसी इस तरह से दर्शाई जाती है।
ठीक है, एसी का सिंबल ये है। पहले मैंने बैटरी दिखाई थी या सेल दिखाया था, वो ऐसे नहीं दिखाना आपको, घर की बात करें तो इस तरह दिखाना है। लेकिन यहाँ बात लघु पथन की है, घर की बिजली की बात नहीं कर रहे, हम सिंपली लघु पथन की बात कर रहे हैं। तो लघु पथन का अर्थ होता है कि अगर ये जो सर्किट बनाया हुआ है ये पंखे में से तार ना होते हुए तार सीधा ऐसे जुड़ जाए, यानी कि जो तार आपके पास है किसी भी चीज़ की, बिजली की तारें, दो तारें हैं जो आपस में जुड़ जाती हैं, सर्किट की जो विद्युत धारा है वो पंखे में से जाने की बजाय सीधा दोबारा बैटरी में या सोर्स में ही चली जा रही है, तब उसे बोला जाता है लघु पथन। लघु पथन के अंदर एक जो लाइव वायर होती है, एक न्यूट्रल वायर होती है, दोनों आपस में जुड़ जाती हैं। जुड़ने पर क्या है, बहुत अधिक मात्रा में विद्युत धारा प्रवाहित होती है। इस प्रश्न का उत्तर क्या बनेगा? बढ़ जाती है। लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा बढ़ जाती है। ठीक है, और बढ़ने से कारण क्या होता है, बहुत अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है। यह अपने विद्युत वाले पाठ में, पिछले पाठ में पढ़ा था। ठीक है, जहां चुंबकीय बल क्षेत्र रेखाएं डैश होती हैं वहां चुंबकीय क्षेत्र मजबूत होता है। जहां चुंबकीय बल क्षेत्र रेखाएं डैश होती हैं वहां चुंबकीय बल मजबूत होता है। क्या होती हैं? सघन होती हैं। जैसे मान लो ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं का एक डायग्राम दिखाया गया है। इस पॉइंट की बात करें और इस पॉइंट की बात करें, अगर इसको ए पॉइंट नाम दे दिया, इसको बी पॉइंट नाम दे दिया, ए और बी पॉइंट की तुलना की जाए तो ए पॉइंट पर जो चुंबकीय बल क्षेत्र रेखाएं हैं वो सघन हैं, बी पर क्या है, विरल है, बहुत गैप है। ए पर चुंबकीय बल क्षेत्र रेखाएं ज़्यादा होने के कारण क्या है, यहाँ पर चुंबकीय बल बहुत मजबूत होता है। आठवां है, दिष्ट धारा की डैश समय के साथ नहीं बदलती। दिष्ट धारा क्या होती है? आपको बता दें विद्युत धारा दो तरह की होती है, एसी और डीसी। एसी क्या होती है? एसी वह धारा होती है जिसकी दिशा समय के साथ साथ बदलती रहती है, लगभग एक सेकंड में सौ बार। ठीक है, और जिसकी आवृत्ति क्या है, पचास हर्ट्ज है। और डीसी क्या है, जिसकी दिशा समय के साथ साथ नहीं बदलती है। तो क्या नहीं बदलती है? दिशा नहीं बदलती है। हमारे घरों में जो बिजली हमारे पास सप्लाई होकर आती है वो कौन सी होती है? वो एसी होती है। एक साधारण जो सेल होता है उसकी जो जो धारा होती है जो मिलती है हमें वो कौन सी होती है? डीसी होती है। कौन सा सेल? जो हमारा बैटरी वाला सेल या टॉर्च वाला सेल, वो वाला सेल। अगला है नौवां प्रश्न, किसी विद्युत धारावाही धातु के तार से संबद्ध चुंबकीय क्षेत्र की रेखाओं की दिशा डैश नियम द्वारा पता की जाती है।
मतलब एक तार है जिसमें से विद्युत धारा बह रही है, उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र पैदा हो जाता है, उनकी दिशा कैसे पता की जाती है? उनकी दिशा पता की जाती है दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम द्वारा। ये दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम है क्या चीज़, इसके लिए भी आपके लिए एक छोटी सी वीडियो है, डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाया गया है, वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। फिलहाल एग्ज़ाम के पर्पज़ से देखा जाए तो आपके लिए ये प्रश्न और ये उसका उत्तर दिया गया है, परंतु आपको हमने समझाना भी है, जितना अधिक से अधिक समझाया जाए उसके लिए हम एक्टिविटी बनाने का प्रयास करते हैं। बच्चों, अगर इस वीडियो के अंदर कोई भी ऐसा प्रश्न लग रहा हो जिसकी आपको एक्सप्लेनेशन चाहिए, जो आप चाहते हैं कि इसको और अच्छे से एक्सप्लेन किया जाए, किसी एक्टिविटी के माध्यम से एक्सप्लेन किया जाए, तो आप उसको हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम उसको वीडियो बनाने का ज़रूर प्रयास करेंगे। अगर आपको कोई प्रश्न लगता है ऐसा जो आपको नहीं आ रहा है, जिसको, जिसके बारे में आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है, उसके बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और इस वीडियो को, इस लेसन को अच्छी तरह से समझने के लिए जिन वीडियोस की मैं बात कर रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन की मैं बात कर रहा हूँ, उस डिस्क्रिप्शन में जाकर वीडियो के लिंक पर क्लिक करके उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। दसवां प्रश्न, जब एक तार की कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो कुंडली के केंद्र में चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं बिल्कुल डैश होती हैं। एक तार की कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो कुंडली के केंद्र में, यानी कि एक कुंडली बनाई हुई है ऐसे, एक गोल गोल चक्कर बनाया हुआ है जिसमें से विद्युत धारा प्रवाहित की जा रही है। तो यहाँ उसके केंद्र की ओर बात कर रहे हैं कि केंद्र में जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकलेंगी या होंगी वो किस दिशा में होंगी। देखिए चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं कैसे बनती हैं, मान लीजिए जो अगर नियम लगाएं इसका, दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम लगाएं, तो उसके अकॉर्डिंगली इसकी जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा किस तरफ होगी, इस तरह से बनेगी, ठीक है, मतलब ऐसे। अब ये दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम क्या है, इसके बारे में ऑलरेडी वीडियो जब देखेंगे आपको समझ आ जाएगा, दूसरी वीडियो एक्टिविटी वाली वीडियो देखेंगे। तो अब ये देखिए कि इस बिंदु पर, इस बिंदु की बात कर रहे हैं, केंद्र बिंदु की बात कर रहे हैं, केंद्र बिंदु पर कैसी रेखाएं हैं, किस, उसकी दिशा कैसी है, बिल्कुल सरल रेखा है। बाद में जाके भले ही वो गोल गोल हो जाती है, लेकिन फिलहाल इस केंद्र की बात करें तो केंद्र पे क्या है, ये बिल्कुल सीधी रेखा है, तो सीधी रेखाएं। बच्चों इस वीडियो के बाद अगली वीडियो भी है जिसमें हम सत्य असत्य वाले क्वेश्चन करेंगे। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के लास्ट में दिया गया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी देन प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स तक शेयर कीजिए और इस मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस आपको समय से मिलती रहें। Thank you, have a nice day.